हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, जैसा कि हमने पिछले सेमेस्टर में पढ़ा था, तो पिछले सेमेस्टर में हमने जो है आपकी जो दो बुक यूट्यूब पर कराई कराई थी और एक बुक हमने एप्लीकेशन पर कराई थी, और एक बुक टाइम की कमी की वजह से हम जो है नहीं करा पाए थे, क्योंकि देखिए मुझे थोड़ा सा टाइम कम मिला था। और उसके बाद अब जो है आपका 6th सेमेस्टर शुरू होने वाला है। तो 6th सेमेस्टर के लिए हमने, हम सोच रहे हैं कि पहले जो हमने बहुत लेट क्लास शुरू करी थी, हमने सितंबर में क्लास शुरू करी थी, तो थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, टाइम की कमी हो गई थी। अब की बार कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी हम क्लास शुरू कर दें, जैसा कि अब आप सब लोग चाहते भी हैं। तो आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं आपका जो BSc 6 सेमेस्टर के लिए जो मैथमेटिक्स का syllabus, syllabus में क्या है, कैसे होगा, कौन-कौन सी बुक है और क्या उनमें आपको पढ़ना होगा, वो आज हम यहाँ सब जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, यहाँ पर आज हम करेंगे आपके मैथ्स का, जो बीएससी के मैथ्स का, bsc maths और आपका 6th सेमेस्टर, ठीक, bsc maths 6 सेमेस्टर हम जो है डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए क्या है, अब हम यहाँ पर चलते हैं। सबसे पहले जो आप जो पढ़ने वाले हैं, ये मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आपका जो देखिए, जिनका जो सेमेस्टर वाइज है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से, वो आपको पढ़नी है। एक जो पेपर है आपका होगा matrix space and complex analysis, ठीक है। एक थ्योरी का पेपर है आपका, ये दो, ये पेपर होगा, इसमें आपको दो बुक यानी कि दो पार्ट है, मैट्रिक्स स्पेस एक अलग पार्ट है और कॉम्प्लेक्स एनालिसिस क्या है एक दूसरा पार्ट है। इसके बाद न्यूमेरिकल एनालिसिस जो है आपका, आ, ये नेक्स्ट बुक है, एंड ऑपरेशन रिसर्च, तो इसके दो पार्ट इसके हैं, यानी कि आपको दो पेपर देने हैं थ्योरी के और फिर एक प्रैक्टिकल होना है आपका। तो दो एग्जाम थ्योरी के हैं, जिसमें जो है ना फर्स्ट पेपर में दो बुक होंगी, matrix space and complex analysis, और सेकंड पेपर में होगी numerical analysis and operation research. देखिए, इसमें से काफ़ी ज़्यादा टॉपिक जो है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बाद है ना, जो आपके जो एमएससी में आप कभी पहले, अब से जो 8-10 साल पहले जब जो आप है ना एमएससी में पढ़ते थे, बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं, लेकिन क्योंकि एमएससी में तो ज़्यादा डीप हो जाता है, तो यहाँ पर क्या है थोड़ा सा जो है उनका बेसिक कॉन्सेप्ट ही दिया गया है। तो अब आपको बताते हैं कि आखिरकार syllabus है क्या।
तो देखिए आपका जो पार्ट ए है, जो पार्ट ए जो है, इसमें दो पार्ट हैं। जो ये आपका पेपर फर्स्ट है, ठीक, पेपर फर्स्ट का जो पार्ट ए है मैट्रिक्स स्पेस, इसमें आपकी पहली यूनिट है बेसिक कॉन्सेप्ट। इसमें मैट्रिक्स स्पेस की definition, example, sequence in matrix space, Cauchy sequence and complete matrix space, ये है। ये एक तरह से जो मैट्रिक्स स्पेस का बेसिक कॉन्सेप्ट ही आपको समझाया गया है। और देखिए आप वेक्टर स्पेस पढ़ चुके हैं, अब की बार जो आपको केवल क्या है मैट्रिक्स स्पेस पढ़ना है। फिर सेकंड जो है आपका टोपोलॉजी ऑफ मैट्रिक्स स्पेस, ये पहले के पूरा सब्जेक्ट जो है ना आपसे कुछ साल पहले एमएससी में होता था। तो इसमें आपको पढ़ना है open and close ball, neighbourhood, open set, interior of set, limit point of a set, derived set, close set, closure of a set, diameter of a set, Cantor's theorem, subspaces and dense set. ठीक, ये चीजें आपको पढ़नी है। और ये टोपोलॉजी का जो सब्जेक्ट है, एक पहले एक अलग बुक होती थी एमएससी में, अलग पेपर होता था। Continuity and uniform continuity in matrix space, ये आपकी यूनिट नंबर थर्ड है। तो continuous mapping, sequential criteria and other characterization of continuity, uniform continuity, homomorphism और contraction mapping, bench fix point theorem. और इसके साथ जो आपकी जो है फोर्थ यूनिट और लास्ट यूनिट जो है पेपर फर्स्ट के पार्ट ए की, यानी कि मैट्रिक्स स्पेस की, ये है कनेक्टेडनेस एंड कॉम्पैक्टनेस। तो connectedness and connected subset of, connectedness and continuous mapping और compactness and compactness and bound boundness, continuous function on compact spaces. तो ये जो टॉपिक हैं आपको दिख भी रहा होगा नंबर ऑफ लेक्चर, यानी कि यूनिवर्सिटी के हिसाब से आठ लेक्चर में आपका ये कंप्लीट हो जानी है। आठ लेक्चर में ये, सात लेक्चर में ये और सात लेक्चर में ये। मोस्टली लेक्चर तीस से चालीस मिनट का होता है किसी भी यूनिवर्सिटी में जब आप क्लास लेते हैं। तो कुल मिलाकर तीस लेक्चर जो है आपके कहा जा रहा है कि ये पूरा हो जाएगा। और मुझे भी लगता है कि ये जो syllabus जो है आपका जो पेपर फर्स्ट का पार्ट है, तीस ही लेक्चर में आपका कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि तीस पैंतीस मिनट की अगर जो हम अगर क्लास लेंगे यूट्यूब पर तो तीस क्लासेस में आपका लगभग सारा syllabus कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट आपका पार्ट बी है, ये आपका पेपर फर्स्ट का पार्ट बी है, ठीक, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। और इसमें टॉपिक है पहला analytic function and Cauchy Riemann equation, ठीक। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं हमें पढ़नी है और ये सारे टॉपिक हम पढ़ेंगे। इसके बाद है एलिमेंट्री फंक्शन एंड इंटीग्रल्स।
इसके बाद आपकी सातवीं यूनिट है Cauchy's theorem and fundamental theorem of algebra, ठीक है। इसके बाद सीरीज एंड रेजिड्यूज, ये इसे बोलते हैं, जो आपकी जो है ना ये ज़्यादातर एमएससी में आती थी पहले। वैसे मोस्ट ऑफ जो आपका 6 सेमेस्टर का जो syllabus है 50% से ज़्यादा जो है आपने अगर आप 4-5 साल पहले, 6-7 साल पहले अगर बीएससी की होगी तो बहुत ही कम पढ़ा होगा, जिन्होंने एमएससी किया है उन्होंने ही पढ़-, पढ़ा होगा ये इस टाइप का syllabus, ठीक। तो आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी में क्या किया गया था, सारा स-, जो है ना syllabus जम्बल्ड किया गया और कुछ टॉपिक आपके निकाल दिए गए, कुछ इसमें ऐड कर दिए गए। तो इस और यहाँ देखिए ये जो आपके जो लेक्चर हैं ये भी पहली दो यूनिट 8-8 लेक्चर में, बाकी दोनों यूनिट 7-7 लेक्चर में कंप्लीट हो जाएंगे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो आपका पार्ट ए जो है, पार्ट बी जो है पेपर फर्स्ट का, ये भी 30 लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद है आपका न्यूमेरिकल एनालिसिस, यानी कि पार्ट ए है किसका, पेपर सेकंड का, जो आपका सेकंड पेपर होगा उसका पार्ट ए है। न्यूमेरिकल एनालिसिस में आपको क्या पढ़ना है, यूनिट 1 है solution of equation, bisection, secant, regular fallacy, Newton Raphson method, Newton's method for multiple roots, interpolation, Lagrange and Hermite interpolation, differential, difference scheme, divided differences, interpolation formula using differentials. इसके बाद न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन में आपको numerical quadratic, Newton Cotes formula, Gaussian quadrat, quadrature formula, system of linear equation, direct method of solving system of linear equation, Gauss's elimination, LU decomposition, Cholesky decomposition, iterative methods, Jacobi, Gauss Seidel, relaxation method, the algebraic eigen value problems, Jacobi's method, given method, power method. फिर थर्ड यूनिट है आपकी numerical solution of ordinary differential equation, Euler method, single step method, Runge Kutta method, multi step method, Milne Simpson method, types of approximation, last square polynomial approximation, uniform approximation और चेबिशेव पॉलिनोमियल अप्रोक्सी अप्रोक्सीमेशन, ठीक है। ये आपका अप्रोक्सीमेशन पे है लगभग सारा। Difference equation and their solution, shooting method and difference equation method for solving linear second order differential equation with boundary condition of first, second and third type. तो ये आपका था पार्ट ए का, जो सेकंड पेपर का पार्ट है न्यूमेरिकल एनालिसिस, ये भी आपका लगभग 30 लेक्चर में कंप्लीट हो जाना है।
इसके बाद आपका बात करते हैं ऑपरेशन रिसर्च, यानी कि ये पार्ट बी है आपका पेपर सेकंड का, यानी कि एक तरह से फोर्थ बुक है आपकी पेपर सेकंड का पार्ट बी। ऑपरेशन रिसर्च में आपको पढ़ना है इंट्रोडक्शन, देखिए इंट्रोडक्शन, लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम और statement, formation of general linear programming problem, graphical method, slack and surplus variable, standard and matrix form of linear programming problems, basic feasible solution. यानी कि लीनियर प्रोग्रामिंग जो है पहले बीएससी फाइनल ईयर में होती थी वही है इसमें यहाँ पर भी। Convex set, fundamental theorem of linear programming, basic solution, simplex method, introduction of artificial variables, two phase method, big M method and their comparison, resolution of ये degeneracy duality in linear programming problems, primal dual relationship, revise simplex method, sensitivity and analysis, transportation problem, assignment problem. ये सब जो है पहले ये बीएससी फाइनल जब आपका सेमेस्टर सिस्टम नहीं था तो फाइनल ईयर में एक बुक होती थी लीनियर प्रोग्रामिंग नाम से, और ये वही है लगभग सारा का सारा। तो इसके भी लगभग आपको लेक्चर जो है कम ही रहेंगे, एक मिनट, इसके भी लेक्चर आपको लगभग तीस लेक्चर में ही ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा, आप देख रहे होंगे। तो तीस ही लेक्चर आपके लिए काफ़ी हैं, ठीक। उसके बाद आपका जो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल वाला पोर्शन वो देखिए आपका जो है, आप कॉलेज में जाएंगे जब आप प्रैक्टिकल करेंगे तभी आप कर सकते हैं। अगर हमें ज़रूरत लगेगी, अगर आप लोग कहेंगे तो हम देखेंगे कि प्रैक्टिकल के लिए भी करा दें। अभी हम सोच रहे हैं, देखिए कई यूनिवर्सिटी में जो है बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर के एग्जाम हो चुके हैं, कुछ में भी चल रहे हैं और कुछ में भी होने बाकी हैं, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे कि अगर हम जल्दी से दो चार दिन के अंदर यहाँ पर शुरू करते हैं तो शुरू करने में क्या है, जब तक आपकी मार्केट में बुक अवेलेबल होगी तब तक हम सोच रहे हैं कि आपकी जो एक बुक हम यहाँ पर जो है अकॉर्डिंग टू सिलेबस वो कंप्लीट कर लें, यानी कि जो टॉपिक्स हैं वो हम कवर कर लेंगे। उसके बाद अगर बुक आ जाएगी तो चार पांच लेक्चर एक्स्ट्रा जो है हम उसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि पिछली बार हमने सितंबर में शुरू किया था तो सितंबर, अक्टूबर और नवंबर में क्लासेस बहुत कम हो पाई थी और दिसंबर में आपके एग्ज़ाम ही आ गए थे, तो दो ढाई महीने में कुल मिले थे और चार बुक थी, फिर भी हमने लगभग लगभग में तीन हमने बुक कंप्लीट करी। अब की बार देखिए बहुत से स्टूडेंट कहते हैं कि जो आपके जो हम जो पहली बुक जो है आपकी जब हम शुरू करेंगे वो पहली बुक आपकी हम यहाँ पर यूट्यूब पर ही शुरू करेंगे, ठीक है। और देखिए इस बात को देखते हैं कि पहली जो बुक हम यूट्यूब पर शुरू करेंगे तो वो कोशिश करेंगे कि यूट्यूब पर ही कंप्लीट कराएं, आपको एप्लीकेशन पर ना जाना पड़े।
तो देखिए यही आपका सिलेबस था और आपके जो है हम हम कोशिश करेंगे कि आपकी जो जनवरी में अगर हम अभी जो क्लास शुरू कर दें तो तीस लेक्चर हम लगभग अगर चाहें तो बीस पच्चीस दिन में तीस लेक्चर कर सकते हैं, तो आपकी एक बुक कंप्लीट हो जाएगी। यानी जैसे ही कि आपका फिफ्थ सेमेस्टर का एग्ज़ाम खत्म होने के बाद आपका सिक्स सेमेस्टर के लिए एडमिशन होगा, तब तक हम एक बुक आपकी कंप्लीट कर चुके होंगे। तो बस देखिए आज के लिए इतना ही है और आपको जल्दी ही मिलते हैं आपके जो सिक्स सेमेस्टर के लिए नई क्लास के साथ में।